क्या आप 12th पास हैं और कहीं जॉब नहीं मिल रही है जी हाँ आपने अभी अभी 12th पास कर लिया है या पिछले वर्स या उसके पिछले वर्स आपने 12th पस पढ़ाई पूरी की हुई है और उसके बाद अब कहीं आप जॉब दूड़ने जा रहे हैं या आप पार्ट टाइम कहीं जॉब करना चाहते हैं आप चाहते हैं कि आपकी अर्निंग शुरू हो जाए 12th के बाद आपको जरूरत है वैसों कि तो आप कहीं भी जॉब दूड़ने जाते हैं तो आपको जॉब नहीं मिल रही है ये प्रॉब्लम आज कल लगबग सभी की है जो 12th पास कर लेते हैं उसके notification को देखिए वहाँ पर जितनी भी vacancy निकली होती है उसमें computer का diploma जो है वो अनिवारिक होता है क्योंकि हर office कारे आजकल computer में होने लगे हैं तो आप किसी भी post में हो आपको ये माना जाता कि आपको computer का knowledge होना ही चाहिए तो आप part time कहीं जाते हैं job करने के लिए लेकिन आपके पास diploma नहीं है किसी भी job में apply करने जाते हैं सभी जगे computer का ही diploma मांगा जाता है knowledge अपनी जगा है knowledge तो होना चाहिए लेकिन जब हम किसी company में apply करते हैं हम अपने छेत्र में किसी कोई vacancy निकलती वहाँ apply करते हैं तो वहाँ पर ना प्रमाण मांगा जाता है कि आपने कह आपने से कोर्स किया हुआ है तो उसका कोई diploma आप लेकर किया आए तभी वहाँ पर आपका selection होता है आपका interview लिया जाता है या आप कहीं online form भर सकते हैं इसके लिए आपके पास computer का diploma होना अनिवार रहे एप से ADCA का कोर्स जो कि 12 से के बाद होता है जॉइन कर सकते हैं advanced diploma in computer application ये 12 के बाद one year computer diploma कोर्स होता है इसका जो diploma है कुछ इस प्रकार से होता है आप देख लीजे इसमें आपको ADCA का इक diploma मिलेगा first sem और second sem की mark sheet मिलीगी आपका 12 हो चुका है आप हमारे app से ADCA का कोर्स जोईन कर सकते हो ADCA कोर्स में आपको मिलेंगे 700 प्लस वीडियो जिसमें आपको fundamental of computer, MS office, MS access, internet and e-commerce, IT trend, multimedia, DTP ये सारे subject को practical पूरा सिखाया जाएगा और total 59 PDF file के notes भी दिये जाएगे जिसको पढ़कर की भी आपको इन विश्यों का अच्छा knowledge हो जाएगा और यहाँ पर यह जो वीडियो आपको mobile में दिये जाएगे इनकी जो duration है आपके पास यह lifetime रहेगी जी हाँ आप lifetime इन वीडियो को देख करके अपने laptop में practice कर सकते हैं और भी अपना knowledge upgrade कर सकते हैं तो इस course को join करने के लिए आपको app के description आपको video के description में आना है और इस app को download करना है जिसका नाम है my computer course app इस app को आप download करेंगे आपको ADCA course दिखाएगा वहाँ पर आपको जाकर के course की payment करना है course को join करना है उसके बाद आपका diploma आपको email में मिल जाएगा और उसकी hard copy speed post करकर app के ही chat में आपको उसका tracking ID share कर दिया जाएगा तो बहुत ही असान तरीका है हमारे app से घर बैठे DCA, ADCA, PGT से courses करने का आज मैंने आपको ADCA course के बारे में बतलाया अब हम regular अपने YouTube channel में ADCA की classes upload कर रहे हैं तो आज की class हम सुरू करते है ADCA की जिसमें आपको पूरा practical और theory subject को daily class wise पढ़ाया जाएगा तो चलिए ADCA की आज की class सुरू करते हैं हेलो फ्रेंड्स तो आज किस वीडियो में हम सीखेंगे किस तरीके से हम MS Word में Bill Book तयार कर सकते हैं तो मैंने यहां पर यह पेपर ले लिया है जो कि A4 size का है मैं यहां से इसकी size changing कर लेता हूं यहां पर जाकर के मैंने कर लिया A4 size जो Bill Book बनाई जाती वो Bill Book बनाना उसकी चोड़ाई कुछ और डालनी है यहां पर उसकी height कुछ और और यहां पर changes करेंगे ओक करेंगे तो उस size का paper आपका यहां पर आजाएगा कुछ इस प्रकार से ऐसा तो अभी मैं A4 size का paper मैं यहां पर बनाना चाहता हूं तो मैंने A4 size का paper रखा है तो चलिए व column तो मैंने यह इस तरीके से count कर लिए यह मेरे को यह 5 column चाहिए तो मैंने यह क्लिक कर दिया यहां पर एक table आ गई है अब मैं first वाले को मैं इस तरीके से मैंने select किया कुछ इस प्रकार से और इसको कर देना merge, merge करने के लिए आपको table tool के अंतरगत यहां पर आईए और यहां यहां पर जाकर के आप कर दीजिए merge cell इसके बाद मैं second वी कर देता हूं क्यूंकि इसकी भी जवरत पड़ेगी अभी मैं इस option में हूं तो पहले इसी का use कर लेता हूं यह हो गया इस तरीके से अब मैं यहां पर जो मेरे को matter लिखना वो यहां पर मैं type करा लेता हूं जैसे म यहां पर मैंने enter की press की यह क्या case memo तो मैंने यहां पर लिख दिया case memo यहां यहां पर टाइप कर लिया कोशिस प्रकार से इस वाले को मैं select करता हूं थोड़ा सा मैं dark देना चाहता हूं उपर वाले text को तो मैंने यहां से जाके bolt कर लिया shortcut की control plus भी है तो आप कर सकते हो तो मैंने ये select कर लिया इस तरीके से और इसको थोड़ा सा size कम करते हैं ये इसके बाद enter यहाँ पर मैं swap का नाम लिखने बाला हूँ उस swap का यहाँ पर नाम लिखूंगा जिस swap का मैं ये billbook तयार कर रहा हूँ तो मैं यहाँ पर लिख लेता हूँ cap lock को on कर लेता हूँ तो मैं font बदल लेता हूँ ये मैंने कर लिया है और इसकी size को मैं थोड़ा सा increase करा लेता हूँ लगभग ये इतना इस प्रकार से ये हो गया है इसके बाद मैं यहाँ पर चलता हूँ तो ये हो गया Nokia इसके बाद मैंने कर लिया Samsung ओप ओप जो भी आपको लगए वो आप दे सकते हो मैंने ये कर दिया है इसके बाद मैं डिये टेक नो ये मैंने यहाँ पर कुछ नाम इस तरीके से दे दिये हैं कुछ इस प्रकार से इसको मैंने यहाँ पर सेलेक्ट कर लिया है इसको मैं बोल्ट करना चाहता हूँ थोड़ा सा ये बोल्ट कर लिया इस प्रकार से और size को थोड़ा सा increase कर लेते हैं कुछ इस प्रकार से मैंने य लिया है इसको center align करना तो control ए press करेंगे तो यह center align हो जाएगी अब मैं इसका जो cell है यह पूरा cell इसके background का color change करना चाहता हूँ तो आपको design में जाना पड़ेगा यहाँ पे design में जाने के बाद setting color में कुछ आस प्रकार से रखना चाहता हूँ यह हो गया अब मैं इनमे गैप मैंटन करना चाहता है तो आपर स्पेस की दे देता हूं इनके बीच में एक प्रकार से बरावर गैप देना है आपको कोछ इस प्रकार से जैसर कि मैं यहाँ पर दे पा रहा हूं यह हो गया है लगबग इसको और अर्जेश्ट कर लेते हैं यह हो गया है इसके बाद मैं यहाँ पर next row को select कर लेता हूँ यहाँ पर इसको select करने के बाद यहाँ पर जाकर कि मैं मर्ज कर लेता हूँ यह मर्ज हो गई यहाँ पर इसके बाद मैं यहाँ पर enter के द्वारा gap कर लेता हूँ थोड़ा सा और बापिस से उपर क्लिक करता हूँ यहाँ पर मैं इन्वाइज नमबर मैंटेंड करना चाहता हूँ तो मैंने यहाँ पर लिख देता हूँ इन्वाइज नमबर यह मैंने यहाँ दे दिया वो next column में, sorry, next row में चला जाएगा, तो मैंने space के दोरा यहाँ पर आ गया, यहाँ पर मेरे कुछ date mention करनी, तो मैंने यहाँ पर date दे दिया है, इस प्रकार से, और यहाँ पर यह हो गया, इतना होने के बाद आप enter की press करेंगे, आप next line में आएगे, इसके बाद यहाँ पर लिख इसके बाद फिर इंटर प्रेस करेंगे, इसके बाद उसका address डालना है, तो मैंने यहाँ पर कर लिया address, address हो गया है, इसको यहाँ पर इस प्रकार से यह कर लेता हूँ, यह हो गया है, इसके बाद फिर इंटर की press करता हूँ, और यहाँ पर मेरे को देना customer का contact number, तो मैंने य phone number इस तरीकिस type कर लिया है और यह मैं इस तरीकिस दे देता हूँ यह हो गया है यहाँ पे ज़्यादा space हो गया है आप लाश में करसर रखके back कर सकते यह ठीक है और back कर लेते हैं अब ठीक है अब मैं इन दौनों को select कर लेता है यह सारा यहाँ से इस तरीकिस select कर लेता हूँ इनके बीच में थोड़ा सा space maintain कर लेते हैं अपने यहाँ पे जाते होम टैब में और यहाँ से something यह ठीक है इसके बाद इसको zoom कर लेता है थोड़ा सा clear देख लाई देगा यहाँ पे यहाँ पे यह जो invoice word है यह थोड़ा सा दूर हो गया और यहाँ पे भी cursor रखते है इसके नीचे चाहिए तो मैं यह after वाला use करूँगा कुछ इस प्रकार से दौना में gap आ गया है तो हमारा इतना बन के तयार हो गया इसके बाद आपन next चलते हैं तो मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ serial number कितने product बेच रहे तो यहाँ पे आपन serial number देंगे तो मैंने यह कर लिया serial number तो यह आगए यहाँ पे serial number इसको मैं थोड़ा सा capital कर लेता हूँ यह इसके बाद next आता है उसका name of item मतला आप कौन सा चीज बेच रहे उसका यहाँ पे नाम आजाएगा तो मैंने यहाँ पे कर लेना है name of item यह मैंने यहाँ पे कर लिया है इसके बाद यहाँ पे देना quantity आप कितनी quantity sell कर रहे हैं उसकी तो मैं यहाँ पे quantity कर लेता हूँ यह हो गया है इसके बाद मैं यहाँ पे दे देता हूँ rate उसका price कितना है तो मैंने कल यहाँ पे rate इसके बाद amount यहाँ पे total amount कितना होगा तो मैंने यह कर लिया amounts इसके बाद यहाँ पे आते हैं अब इनको पूरे को मैं select कर लेता हूँ कुछ इस प्रकार से यहाँ पे serial number आ जाएगा यहाँ पे item की name quantity rate और amount तो मैं थोड़ा सा और बड़ा कर लेता हूँ जितना आपको सो table लगे जितना आपने area लिया है paper का आप उसी हिसाब से इसको adjust कर लें कुछ इस प्रकार से हो गया है अब मैं क्या करता हूँ इसकी size मैं increase करता हूँ थोड़ा से select कर लेता हूँ यहाँ पे जाकर कि इसकी size increase कर लेता हूँ मैं यह मैंने increase कर लिया है इस प्रकार से जादा हो गया यह ठीक है अभी ठीक है इसके बाद मैं यहाँ पे करने वाला हूँ सीरियल नमबर छोटा होता है तो इस कॉलम को अरज़ेस्ट कर लीजे लगबग ये इतना नेम उफ आइटम इसको थोड़ा से इंक्रीज कर लेते हैं ये ठीक है और अमाउंट को भी थोड़ा सा कम कर लेते हैं यहाँ पर जाकर कि यह मैंने कर लिया है इसके बाद ये मैं थोड़ा सा और अरज़ेस्ट कर लेता हूं कुछ इस परकार से और इसको ये मैंने ये अरज़ेस्ट कर लिया यहाँ पर आइटम का नाम आ जाएगा कॉन्टिटी रेट और उसका अमाउंट अब मैं ये दो सेल को सेलेक्ट कर लेता हूं यहाँ पर इन दो सेल को मैंने सेलेक्ट कर लिया कुछ इस परकार से और इसको भी मैंने select किया shortcut की control B से bolt हो गया ये control E से center align हो गया इस तरीके से मैंने कर लिया है अब यहाँ पर last वाला ये जो row है इसको मैं select करता हूँ इसको भी merge करना है तो मैं यहाँ पर जाकर किये मैंने merge कर दिया अब मैं यहाँ पर signature चाहिए मेरे को customer के और जो ये bill book देता है bill बना के देता है उसका यहाँ पर sign आएगा तो यहाँ पर मैं enter के दोरा space create कर लेता हूँ अब मैं यहाँ पर एक word type कर लेता हूँ नियम और सर्ते तो मैं यहाँ पर note कर के दे रहा हूँ ठीक है तो मैंने यह कर लिया note और इस प्रकार से यह symbol दे दिया मैंने यह हो गया इंटर इस note को भी थोड़ा सा dark कर लेते हैं ताकि यह इस तरीके से कर लिया और size को मैं थोड़ा सा increase कर लेता हूँ तो मैंने यह increase कर लिया अब इसके बाद यहाँ पर कुशी नियम सर्ते देने ही मेरे को लिया है कुछ इस प्रकार से आप देख पा रहा है यहाँ पर जादा space आगया इसको थोड़ा कम कर लेते हैं तो यहाँ पर कुछ condition लिख दी है मैंने यहाँ पर इस प्रकार से जैसे कि आप लोग देख पा रहा हो इसके बाद यहाँ पर मैं लिखने बाला हूँ customer signature customer के sign लेने हैं यहाँ पर तो मैं यहाँ पर लिख देता हूँ customer signature तो मैं यह लिख देता हूँ signature of customer तो मैंने यह टाइप कर लिया इस प्रकार से अब मैं space के दोरा इस site आता हूँ जो ये बिल बना करके देता है आइटम बेचने के बाद कहने ची ये दुकान वाला तो उसका यहाँ पर सिगनेचर होगा तो मैं यहाँ पर टाइप कर लेता हूं सिगनेचर यह हो गया आप इसको और अरजेश्ट कर सकते हैं यहाँ पर कर सा, रखेश स्परेश के दोरा इस तरीके से और इसके बाद इंटर की प्रैस करते थोड़ा से यह गैफ आ जाएगा और यहाँ पर रखे एक और इंटर यह इस पोड़ा सा अरो की से आगे कर लेते हैं यह लग बग इस प्रकार से हो चुका है अब यहाँ पे थोड़ा सा size वगएरा आप maintain कर लीजिए जैसे कि ने इसको थोड़ा सा highlight करा लेता हूँ मैं अपने according जैसा मेरे कुछ यह मैं वैसा use करूँगा इस फूरे को select करता हूँ इसकी size थोड़ा सा मैं increase करता हूँ तो यह थोड़ा सा ज्यादा matter इस तरीके से हो गया है अभी चलेगा मैं इसको adjust कर लूँगा यहाँ पर करसर रखें इसके front में इस तरीके से पहले ही आप backspace दबाते जाए यह automatic उपर आ जाएगा मैं यहाँ पर press करते जा रहा हूँ यह इस प्रकार से आ गया है अब यह extra है इसको select करके backspace यह भी extra है इसको select करके backspace यह हो गया थोड़ा से size बढ़ी होगी अब मैं इसको भी select कर लेता हूँ यहाँ पर इस वाले को और इसका भी थोड़ा font change कर लेता हूँ तो मैं यहाँ पर वोई वाला font कर ले रहा हूँ तो यह हो गया कुछ इस प्रकार से अब देखो यह font बदला तो यह थोड़ा सा इस प्रकार से matter आगे पीछे हो गया है तो आप सब में थोड़ा थोड़ा space maintain कर लेंगे तो यह वाला guard भी उपर आ जाएगा कुछ इस प्रकार से यह हो गया अब इस वाले को थोड़ा सा बढ़ा कर लेते हैं इस तरीके से और इसको select करने के बाद थोड़ा सा और size increase कीजिए तो यह और बढ़ा हो जाएगा अच्छा तो बढ़ा होता है आपको देख रहा होगा आप जूम करके देखेंगे यह उपर बहुत ज्यादा टच हो रहा है इसको मैं select करता हूं बीच और बीच रखता हूं ऊपर नीचे से तो आपने सीका हुआ लेयार्ट में जाके इसमें क्लिक कर लीजिए यह हो गया इस तरीके से और इसको मैं select करता हूं इसका यूफ़ फॉण थोड़ा सा अलग करने की कोसिस करता हूं ताकि यूफ़ थोड़ा वट खिलाई दे आपको जैसा की लगे मैंने यह यह आपर कर लिया यह इस तरीके से यहो गया है और इसको यहार पर इसका font change कर देता हूं यह हो गया है इसको celt करने के बाद इसको मैं थोड़ा सा वोल्ट कर दूंगा तो यह मैंने वोल्ट कर लिया कुछ इस प्रकार से यह हो गया है तो यह हमने इस तरीके से सीखा कि किस तरीके से हम bill book बना सकते हैं कुछ इस प्रकार से आप देख पा रहा है कि बिल्डुक कैसे तयार करें MS बर्ड में तो चलिए मिलते हैं एक नेक्ट न्यू वीडियो के साथ